साल के आखिर में राजस्थान में विधानसभा चुनाव होने हैं। वहीं कांग्रेस को और बीजेपी दोनों ही पार्टी ने कमर कस ली है। बता दें कि अशोक गहलोत की सरकार की खामियां गिनाने के लिए भगवा पार्टी ने हमले करने शुरू कर दिए। उसने राज्य में भ्रष्टाचार का एक बड़ा मुद्दा बनाया है। वहीं बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda ने गुलाबी नगरी जयपुर का रविवार का दौरा किया और नहीं सहेगा राजस्थान अभियान का शंखनाद किया। बता दें कि JP Nadda ने अपनी रणनीति को साफ कर दिया है कि उन्हें चुनाव में किस तरह से आमजन के बीच उतरना है। उनका कहना है कि सूबे की गहलोत सरकार में भ्रष्टाचार के अलावा दलितों, महिलाओं, आदिवासियों और बच्चों पर अत्याचार के सारे रिकॉर्ड टूट गए हैं। यही वजह है कि बीजेपी नहीं सहेगा राजस्थान अभियान की शुरुआत कर रही है। नड्डा का कहना है कि उनकी पार्टी इस अभियान के जरिए राजस्थान के दो करोड़ लोगों तक पहुंचने की कोशिश करेगी। इसके लिए पार्टी हर पंचायत, गांव और ठाड़ी में जाएगी। पार्टी का सीधा मैसेज पहुंचाया जाएगा ताकि राज्यों को भ्रष्टाचार से मुक्त कराया जा सके। अब समझने वाली बात यह है कि बीजेपी अध्यक्ष ने दो करोड़ लोगों तक पहुंचने का टारगेट सेट क्यों किया है। इसकी सीधी रणनीति पिछले विधानसभा चुनाव में मिले वोटों को समीकरण से मेल खाती है। राजस्थान में विधानसभा सीटों की संख्या 200 है, जहां साल 2018 के विधानसभा चुनाव में चार करोड़ सतहत्तर लाख नवासी हजार नौ सौ छियानवे मतदाता थे, जिनमें से तीन करोड़ सत्तानवे लाख छः हजार सात सौ छब्बीस ने अपने मताधिकार का इस्तेमाल किया था। अब राजस्थान में बीजेपी आक्रामक मोड में दिखाई दे रही है। सूबे के नेता मानकर चल रहे हैं कि इस बार पुराना ट्रेंड फिर से सफल होगा, क्योंकि पिछले चार चुनावों से किसी भी पार्टी की कोई भी सरकार रिपीट नहीं हुई है। एक बार कांग्रेस तो दूसरी बार बीजेपी सरकार बनाने में सफल रही है। हालांकि इस बार सीएम अशोक गहलोत को कोई भी मौके पर यह कहते हुए सुना गया है कि उनको सरकार रिपीट होगी, लेकिन देखा जाए तो सत्ताधारी पार्टी के जिन विधायकों को दोबारा टिकट दिया गया उनमें कोई हार का सामना करना पड़ा। जनता ने सबसे ज्यादा मंत्रियों को हराया, उन्होंने अगले चुनाव के नाम मात्र के वोट मिले हैं। वहीं बीजेपी ने पिछले चुनाव में एक में से चौरानवे विधायकों को दोबारा टिकट दिया था, जिसमें से चौवन को हार का मुंह देखना पड़ा था, जबकि 40 ही चुनाव जीत सके थे।